आपको बताएंगे कि हस तरीका अध्यान में हथेली के रंग का महत्तु क्या है तो जोदिश की कई विदाये जिनमें सामद्रिक जोदिश भी एक है सामद्रिक जोदिश में शरीर के अंग, तुचा और रंग को देखकर भविश का कतल किया जाता है जोदिश की विद्या में हथेली की रेखाओं का काफी महत्chine है इसलिए से हस्त रेखिये जोदिश का भी नाव दिया जाता है हतिली के रंग का सामंदित जूतिस में किस प्रकार का प्रयोग होता है हम उसकी चर्चे आपसे करेंगा और वो ही हम आपको बताने जा रहे हैं भविश्य जानने की चाहत में आपने किसी हस्तरीका पढ़ने वाले से अपना हाथ दिखाया होगा या फिर लोगों को ऐसा करते देखा होगा आपने सोचा है कि हस्तरीका पढ़ने वाली हमारी हतिलियों को देकर भविश्य कैसे बताते हैं वे हमारे स्वास्त के बारे में बता देते हैं विह हमारे स्वास, सभवाव और चरित्र के विशेषता को किस तरह जान लेऊं हस्त रेखा विशे की जानकारी का कहना है कि किवल हतेली पर दिखने वाले रेखाओ को देखकर भविष्य कथन नहीं किया जा सकता है और नहीं आपके विशे में पूरी जानकारी दी जा सकते हैं समंद्रिक जोदिश में स्टिक भविष्य कथन के लिए तुच्छा की प्रकृति वो हतेली का रंग भी देखा जाता है हतिली का रंग कैसे हमारी भविश में बोलता है वो मैं आपको बताने जारू सबसे पहले आप अपनी हतिली को देखिए फिर किसी और व्यक्ति की हतिली को देखिए आप पाएगे कि आपकी हतिली का रंग और दूसरे व्यक्ति की हतिली का रंग में अंतर है हतेली के रंग को देखर हस तरीखा से पविश्य बताने वाले आपके स्वास्त और सभाव के विश्य में बताते हैं जैसे आपकी हतेली का रंग बहुत ही पीला है तो हतेली का रंग कहता है कि आप आपके शरीर में रख्त की कमी पसकी संभावना है कि आप एनेमिया के शिकार हैं, आप सभाव से स्वार्थी हो सकते हैं। खस तरीखा विशेशक बताते हैं कि अगर आपकी हतिली का रंग पीला है, तो यह संकेत है कि आप रोग रस्त है, आपके शरीर में पिन दोस है, यह बया करता है कि आपका सभाव चिर्चिड़ा है। अगर आपकी हतिली लालीमा लिये हुए है, तो यह इस बात का इसारा है कि आप ब्रड प्रेशर के समस्या से परिशान हो सकते हैं। आप अपने गुस्से पर नियंत्र नहीं रख पाते हैं। छुटी छुटी बातों में आवेश में आ जाते हैं। आपकी हतिली का रंग अगर काफी लाल दिखाई देता है, तो आपका सभाव भोती उग्र हो सकता है। आप क्रोध में सीमा के पाहर जा सकते हैं, अथात मार पीट भी कर सकते हैं। स्वास्त के द्रिष्टी से इस प्रकार की हतिली होने पर आप में की रोग से पीडित हो सकते हैं। आपकी हतिली का रंग गुलाबी और चित्तिदार है, तो हर स्वास्त का विज्ञान के अनुसार आपका स्वास्त सामान है। और आप आशाबादी और कुछ मिजाज बेखते हैं। अगर आपके हत्यली का रंग नीला है तो आप यह समझ सकते हैं कि आपके श्री में रख्त संचार की गती धीमी है और हो सकता है कि आपके अंदर आलस्तिकी भावना हो इस सास्तर के अनुसार हत्यली का रंग गुलाबी है तो स्वास्त और सभाव दोनों ही दिश्टी से अत्यंत गुप्तम है तो आपने यह जाना कि हत्यली का रंग देखर सभाव और स्वास्त दोनों का रंग पहचान सकते हैं तो चलिए आप अपनी हाथे लिपो देखिए तो धन्यवाद